हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और आप सबका Mishra family vlog में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, यहाँ फरा बनाने की तैयारी हो रही है, तो आइए आप भी शामिल हो जाइए हम लोगों के साथ। यहाँ फरा बनाया जा रहा है। तो ये चावल का आटा है और हम सब इसका टिकिया टाइप में बना ले रहे हैं हाथ से और बना बना के इसको अभी पेपर पे ही रख लेंगे और उसके बाद इसमें दाल को भर के और ये पानी में डाल के इसको पकाएंगे। तो ये पानी वाला फरा है। उसके बाद जब पानी में पक जाता है तब काट के इसको काट करके या ऐसे ही आप जिस जैसे मन करे आप तेल में थोड़ा सा फ्राई करके खा सकते हैं चटनी के साथ, तो बहुत अच्छा लगता है। ये आप दो चार दिन तक अच्छे से रखे रहिए फ्रिज में और जब मन करे अपना काटिए और थोड़ा सा फ्राई करिए, चाय के साथ अपना खा लीजिए। तो यहाँ पे बच्चे भी लगे थे बनाने में हम लोगों के साथ, तो बहुत अच्छा लग रहा था बनाने में। ये दोपहर का समय है। तो किस किस को पसंद है फरा बताइएगा। तो अभी देखिए ये पेपर पे इस तरह से सब रख के और इसमें थोड़ी थोड़ी दाल रख दे रहे हैं। ये चने की दाल है और इसमें मसाला, धनिया, हरी मिर्च, नमक, हींग सब कुछ डाल के मिलाया गया है और मिला के इसको ऐसे भर के फिर उसके बाद मोड़ के और थाली में रख के इसको फिर किचन में जाएंगे, वहाँ बना लेंगे, पका लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से मोड़ मोड़ के एक थाली में रख लिए हैं। तो ये देखिए ये वाला पक चुका है। ये पकने के बाद थोड़ा थोड़ा फूल जाता है तो पता चल जाता है कि ये पक चुका है। तो थोड़ा सा हम लोगों ने आटे का भी बना लिया था। तो ये चावल का है जिसको पहले बना के निकाल लिया है और इधर आटे वाला रखा है। तो फ्रेंड्स बताइएगा मेरे फरे कैसे बने हैं। और आज डिनर में हम बनाएंगे kathal ki sabji, दाल, चावल, रोटी। तो ये सब्जी बनाने की तैयारी हो गई है। शाम का समय है। मैंने सूखे मसाले थोड़ा गीले कर लिए हैं और यहाँ पे कुछ मसाले मैंने पीस लिए हैं। यहाँ इस पीसे में अदरक, प्याज, लहसुन, टमाटर, धनिया, मिर्चा सब पीस लिया है। कटहल को भी हमने उबाल के कट कर लिया है। और अब चलिए इसमें हम छौंक लगा देते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो में बने रहिएगा और अपना साथ और सपोर्ट दीजिएगा।
तो हमने तेल में डाला है जीरा और थोड़ा सा हींग डाले हैं और ये दोनों चटकने लगेगा। तब हम इसमें प्याज डाल देंगे। तो प्याज मेरी होने, हो चुकी है, थोड़ा ब्राउन हो गई थी। तो ये जो मसाला हमने पीसा था उसको डाल दिया है। इसको भी थोड़ा सा चला के भून लेंगे। ये जब पक जाएगा तो इसमें फिर गीले वाले मसाले डाल देंगे। जो मैंने सूखे मसाले थे गीला किया था उसको पानी डाल के तो उसको फिर डालने के बाद फिर कटहल डाल के और पानी डाल के नमक वमक सब मिक्स करके सब्ज़ी बना लेंगे। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिख के हमें ज़रूर बताइएगा। अपना एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आप लोग लाइक करना भूल जाते हैं, प्लीज़ फ्रेंड कमेंट के साथ एक लाइक कर दिया करिए। और बहुत से लोगों को शिकायत रहती है कि हम उनके चैनल पे जा नहीं, जाते नहीं हैं, तो फिर से ऐसा नहीं है। और कहते हैं कि क्या आप आपने हमको अर्न कर दिया, आप आती नहीं हैं। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को हम कैसे बताएँ, क्या बताएँ। एक ही मोबाइल है, उसी मोबाइल से मेरी बेटी का क्लास चलता है और थोड़ी देर के लिए मुझे मिलता है, तो जिसका नोटिफिकेशन आगे दिखता है उसी का वीडियो हम वॉच कर लेते हैं और पूरी कोशिश करते हैं सबके वीडियो पे जाने की। जब भी हमें खाली समय मिलता है तब हम मोबाइल फिर ऑन करके यूट्यूब ही देखते हैं और सब सोचते हैं सबकी वीडियो पे पहुँचे, लेकिन आप लोग समझ सकते हैं एक दिन में सबकी वीडियो पे नहीं पहुँच पाते। तो जिनके वो वीडियो पे हम नहीं पहुँच पाते वो प्लीज़ बुरा ना मानें, अपना साथ सपोर्ट बनाए रखें। एक बार हमें याद दिला दिया करिए तो हम एक साथ दो तीन वीडियो उनका वॉच कर लेंगे। जो पीछे छूटा हुआ होगा वो भी हम वॉच कर लिया करेंगे। तो आप लोग नाराज़ ना होया करिए फ्रेंड्स, मजबूरी समझिए। और घर में इतने सारे काम भी हैं और बेटी का क्लास भी चलता है, फिर जितना एम बी भरवाते हैं वो एक ही दिन में समाप्त हो जाती है। रात में जाके थोड़ी फुर्सत मिलती है तब तक नेट पैक समाप्त हो जाता है, तो बड़ी प्रॉब्लम होती है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मेरा दाल बन गया है, सब्जी भी बनने बन चुकी है और चावल भी चढ़ा दिया है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही, बाय बाय।